जी के मस्ती एम एस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। हम लोगों ने जो लूसेंट ऑप्शनल का पांचवा टॉपिक का पहला था मौर्य उत्तर या गुप्त पूर्व काल एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व से तीन सौ उन्नीस ईस्वी तक, तो इसके हमने 40 क्वेश्चन कर लिए थे। और किरण के जो विदेशी आक्रमणकारियों का भारत में आगमन और शुंग, कंड और सातवाहन राजवंश के बारे में पढ़ चुके थे। आज हम लोग लूसेंट ऑप्शनल का पांचवे का पहला जो टॉपिक है मौर्य उत्तर व गुप्त पूर्व काल के इकतालीस से और सारे क्वेश्चन देखेंगे जो इकहत्तर तक हैं। और लूसेंट का एक्सप्लेन, लूसेंट से एक्सप्लेन होगा ब्राह्मण साम्राज्य और भारत के यवन राज्य। तो देखते हैं इकतालीसवां क्वेश्चन है, पहले दो कथन दिए गए हैं, कुषाण फारस की खाड़ी और लाल सागर से होकर व्यापार करते थे। दूसरा, उनकी सुसंगठित नौसेना उच्च कोटि की थी। तो इसमें क्या सही है? कुषाण फारस की खाड़ी और लाल सागर से होकर व्यापार करते थे, उनकी सुसंगठित नौसेना उच्च कोटि की थी। तो इसमें सही ऑप्शन है सी वाला, यानी ए सही है किंतु आर जो है वो गलत है। मतलब कुषाण फारस की खाड़ी और लाल सागर से होकर व्यापार तो करते थे, लेकिन उनकी सुसंगठित नौसेना उच्च कोटि की थी, ये गलत है। अब ब्राह्मण साम्राज्य देख लेते हैं। सोलहवां टॉपिक दिया गया इतिहास में लूसेंट वाली बुक में। पुष्यमित्र शुंग, जिसने मगध पर शुंग वंश की नींव डाली, ब्राह्मण जाति का था। शुंग शासकों ने अपनी राजधानी विदिशा में स्थापित की। इंडो यूनानी शासक मेनांडर की मेनांडर को पुष्यमित्र शुंग ने पराजित किया। पुष्यमित्र शुंग ने दो बार अश्वमेध यज्ञ किया। इनके लिए पतंजल ने अश्वमेध यज्ञ कराए। भरहूत स्तूप का निर्माण पुष्यमित्र शुंग ने करवाया। शुंग वंश का अंतिम शासक देवभूति था। इसकी हत्या तिहत्तर ईस्वी पूर्व में वासुदेव ने कर दी और मगध की गद्दी पर कंड वंश की स्थापना की। अंतिम शासक शुंग वंश का देवभूति, हत्या किसने की? तिहत्तर ईस्वी पूर्व में वासुदेव ने, और कंड वंश की स्थापना की मगध की गद्दी पर बैठकर। कंड वंश का अंतिम राजा सुशर्मा था। कौन था? सुशर्मा। सिमुक सिमुक ने 660 ईस्वी पूर्व में सुशर्मा की हत्या कर दी और सातवाहन वंश की स्थापना की। सिमुक ने 60 ईस्वी पूर्व में सुशर्मा की हत्या कर दी और सातवाहन वंश की स्थापना की।
सातवाहन यानी आंध्र आंध्र वंश भी कहते हैं इसे। तो सातवाहन या आंध्र वंश शासकों ने अपनी राजधानी प्रतिष्ठान जो गोदावरी नदी के किनारे थी, वहाँ स्थापित की। प्रतिष्ठान महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में है, गोदावरी नदी के किनारे। तो वहाँ सातवाहन या आंध्र वंश शासकों ने अपनी राजधानी स्थापित की प्रतिष्ठान को। सातवाहन वंश के प्रमुख शासक थे सिमुक सातकर्णी, गौतमी पुत्र सातकर्णी, एक सातकर्णी और एक गौतमी पुत्र सातकर्णी, वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी तथा यज्ञश्री सातकर्णी। पुलुमावी तथा यज्ञश्री सातकर्णी। सातकर्णी ने दो अश्वमेघ तथा एक राजसी यज्ञ किया था। सातकर्णी ने दो अश्वमेघ तथा एक राजसी यज्ञ किया था। सातवाहन शासकों के समय के प्रसिद्ध साहित्यकार हाल एवं गूढ़ाद्य थे। हाल एवं गूढ़ाद्य थे। हाल ने गाथा सप्तशती तथा गूढ़ाद्य ने बृहत कथा नामक पुस्तकों की रचना की। हाल ने गाथा सप्तशती तथा गूढ़ाद्य ने बृहत कथा नामक पुस्तकों की रचना की। सातवाहन शासकों ने चांदी, तांबे, सीसा, पोटीन और कांसे की मुद्राओं का प्रचलन किया। सातवाहन अपना सिक्का ढालने में जिस शीशे का इस्तेमाल करते थे, उसे रोम से मंगाया जाता था। ब्राह्मणों को भूमि अनुदान देने की प्रथा का आरंभ सातवाहन शासकों ने ही सर्वप्रथम किया था। सातवाहन शासकों ने किया था भूमि अनुदान ब्राह्मणों को प्रथा। सातवाहनों की राजकीय भाषा प्राकृत एवं लिपि ब्राह्मी थी। सातवाहनों में हमें मातृत्वात्मक ढांचे का आभास मिलता है। उनके राजाओं के नाम उनकी माताओं के नाम पर रखने की प्रथा थी, जैसे गौतमी पुत्र, वशिष्ठी पुत्र आदि। लेकिन सातवाहन राजकुल पित्रात्मक था, क्योंकि राज सिंहासन का उत्तराधिकारी पुत्र ही होता था। सातवाहन शासकों ने ग्रामीण क्षेत्रों में प्रशासन का काम गौलमिक को सौंपा। गौलमिक गौलमिक। गौलमिक एक सैनिक टुकड़ी का प्रधान होता था, जिसमें नौ रथ, नौ हाथी, पच्चीस घोड़े और पैंतालीस पैदल सैनिक होते थे। नौ रथ, नौ हाथी, पच्चीस घोड़े और पैंतालीस पैदल सैनिक होते थे। गौलमिक एक सैनिक टुकड़ी का प्रधान होता था, जिसमें नौ रथ, नौ हाथी, पच्चीस घोड़े और पैंतालीस पैदल सैनिक होते थे। सातवाहनों की महत्वपूर्ण स्थापत्य कृतियाँ कार्ले का चैत्य, अजंता एवं एलोरा की गुफाओं का निर्माण एवं अमरावती कला का विकास। कार्ले का चैत्य, अजंता एवं एलोरा की गुफाओं का निर्माण एवं अमरावती कला का विकास। सातकर्णी एवं अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। सातकर्णी एवं अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। सातवाहन राज्य ने उत्तर और दक्षिण भारत के बीच सेतु का काम किया। उत्तर और दक्षिण भारत के बीच सेतु का काम किया। तो ये तो ब्राह्मण साम्राज्य था। अगला है भारत के यवन राज्य। भारत के यवन राज्य, सत्रहवां टॉपिक। देखिए, भारत पर आक्रमण करने वाले विदेशी आक्रमणकारियों का क्रम हिंदू यूनानी, शक, पहलव, कुषाण। पहले हिंदू यूनानी आए, फिर शक, फिर पहलव, फिर कुषाण। सेलुकस के द्वारा स्थापित पश्चिमी तथा मध्य एशिया के विशाल साम्राज्य को इसके उत्तराधिकारी एंटीओकस प्रथम ने एंटीओकस प्रथम ने अक्षुण्ण बनाए रखा। एंटीओकस प्रथम ने। एंटीओकस द्वितीय के शासनकाल में विद्रोह के फलस्वरूप उसके अनेक प्रांत स्वतंत्र हो गए। एंटीओकस प्रथम ने तो अक्षुण्ण बनाए रखा सेलुकस के पुत्र ने, लेकिन एंटीओकस द्वितीय जो एंटीओकस प्रथम का पुत्र था उसके शासन में अनेक उसके प्रांत स्वतंत्र हो गए। बैक्टीरिया के विद्रोह का नेतृत्व डियोडोटस प्रथम ने किया था। बैक्टीरिया के विद्रोह का नेतृत्व डियोडोटस प्रथम ने किया था। बैक्टीरिया पर डियोडोटस प्रथम के साथ इन राजाओं ने क्रमशः शासन किया। डियोडोटस द्वितीय, यूथिडेमस, डेमिट्रियस, मिनांडर, यूक्रेटाइडस, एंटीआल्किडस तथा हर्मिक्स। इन लोगों ने शासन किया। डियोडोटस द्वितीय, यूथिडेमस, डेमिट्रियस, मिनांडर, यूक्रेटाइडस, एंटीआल्किडस तथा हर्मिक्स। भारत पर सबसे पहले आक्रमण बैक्टीरिया के शासक डेमिट्रियस ने किया। भारत पर सबसे पहले आक्रमण बैक्टीरिया के शासक डेमिट्रियस ने किया। इसने 190 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण कर अफगानिस्तान, पंजाब एवं सिंध के बहुत बड़े भाग पर अधिकार कर लिया। इसने साकल को अपनी राजधानी बनाया। साकल, इसे ही हिंदू यूनानी या बैक्टीरियाई यूनानी कहा गया। हिंदू यूनानी या बैक्टीरियाई कहा गया। हिंदू यूनानी शासकों में सबसे अधिक विख्यात मिनांडर यानी 165 से 145 ईस्वी पूर्व मिनांडर हुआ। इसकी राजधानी साकल यानी आधुनिक जो सियालकोट है उसे ही साकल कहते थे। इसकी राजधानी साकल शिक्षा का प्रमुख केंद्र थी। मिनांडर की राजधानी साकल शिक्षा का प्रमुख केंद्र थी। मिनांडर ने नागसेन यानी नागार्जुन से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। मिनांडर के प्रश्न एवं नागसेन द्वारा दिए गए उत्तर एक पुस्तक के रूप में संग्रहित हैं, जिसका नाम मिलिंद पन्हो अर्थात मिलिंद के प्रश्न या मिलिंद प्रश्न है। मिलिंद पन्हो अर्थात मिलिंद के प्रश्न या मिलिंद प्रश्न है। हिंदू यूनानी भारत के पहले शासक हुए जिनके जारी किए गए सिक्कों के बारे में निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि सिक्के किन किन राजाओं के हैं। भारत में सबसे पहले हिंदू यूनानियों ने ही सोने के सिक्के जारी किए। सबसे पहले हिंदू यूनानियों ने ही सोने के सिक्के जारी किए। हिंदू यूनानी शासकों ने भारत के पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में यूनान की प्राचीन कला चलाई, जिसे हेलेनिस्टिक आर्ट कहते हैं। हेलेनिस्टिक आर्ट कहते हैं। भारत में गंधार कला इसका उत्तम उदाहरण है। भारत में गंधार कला इसका उत्तम उदाहरण है। यूनानियों ने पर्दे का प्रचलन आरंभ कर भारतीय नाट्य कला के विकास में योगदान किया। चूँकि पर्दा यूनानियों की देन था, इसीलिए वह यवनिका के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यवनिका। तो ये तो हिंदू यूनानी आए भारत के यवन राज्य जो है, पहला हिंदू यूनानी था, दूसरा शक था। तो शक के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, यूनानियों के बाद शक आए। शकों की पांच शाखाएं थीं और हर शाखे की राजधानी भारत और अफगानिस्तान में अलग अलग भागों में थी। पहली शाखा ने अफगानिस्तान, दूसरी शाखा ने पंजाब जिसकी राजधानी तक्षशिला थी, तीसरी शाखा ने मथुरा, चौथी शाखा ने पश्चिमी भारत एवं पांचवी शाखा ने ऊपरी दक्कन पर प्रभुत्व स्थापित किया। पहली शाखा ने अफगानिस्तान, दूसरी शाखा ने पंजाब यानी तक्षशिला राजधानी वाला, तीसरी शाखा ने मथुरा, चौथी शाखा ने पश्चिमी भारत एवं पांचवी शाखा ने ऊपरी दक्कन पर प्रभुत्व स्थापित किया। प्रथम शक राजा मोह था, मोह मोह। शक मूलतः मध्य एशिया के निवासी थे और चारागाह की खोज में भारत आए, चारागाह की खोज में भारत आए। अट्ठावन ईस्वी पूर्व में उज्जैन के एक स्थानीय राजा ने शकों को पराजित करके बाहर खदेड़ दिया और विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। शकों पर विजय के उपलक्ष्य में अट्ठावन ईस्वी पूर्व से एक नया संवत विक्रम संवत के नाम से प्रारंभ हुआ। उसी समय से विक्रमादित्य एक लोकप्रिय उपाधि बन गई, जिसकी संख्या भारतीय इतिहास में चौदह तक पहुंच गई। वो चौदह लोगों ने विक्रम विक्रमादित्य की उपाधि ली। गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय सबसे अधिक विख्यात विक्रमादित्य हैं। शकों की अन्य शाखाओं की तुलना में पश्चिम भारत में प्रभुत्व स्थापित करने वाली शाखा ने सबसे लंबे अरसे तक शासन किया, लगभग चार शताब्दी तक। गुजरात में चल रहे समुद्री व्यापार से यह शाखा काफी लाभान्वित हुई। भारी संख्या में चांदी के सिक्के जारी किए गए।
शकों का सबसे प्रतापी शासक रुद्रदामन प्रथम था, जिसका शासन 130 से 150 ईस्वी गुजरात के बड़े भाग पर था। इसने काठियावाड़ की अर्ध शुष्क सुदर्शन झील, यानी मौर्यों द्वारा जो निर्मित थी, उसका जीर्णोद्धार करवाया। कठियावाड़ के अर्ध शुष्क सुदर्शन झील। रुद्रदामन संस्कृत का बड़ा प्रेमी था। उसने ही सबसे पहले विशुद्ध संस्कृत भाषा में लंबा अभिलेख यानी गिरनार अभिलेख जारी किया। गिरनार अभिलेख। इसके पहले के सभी अभिलेख प्राकृत भाषा में रचित थे। भारत में शक राजा अपने को क्षत्रप कहते थे। क्या कहते थे? क्षत्रप कहते थे। पश्चिमोत्तर भारत में शकों के आधिपत्य के बाद पार्थियाई लोगों का आधिपत्य हुआ। सबसे प्रसिद्ध पार्थियाई राजा गोंडोफर्निस था। इसी के शासनकाल में सेंट टॉमस ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए भारत आया था। शकों के आधिपत्य के बाद पार्थियाई लोगों का आधिपत्य हुआ। सबसे प्रसिद्ध पार्थियाई राजा गोंडोफर्निस था। इसी के शासनकाल में सेंट टॉमस ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए भारत आया था। पार्थियाई लोगों का मूल स्थान ईरान में था। तो ये तो शकों का वर्णन हुआ। अब कुषाण, पहलव राजा छोड़ दिए गए लुसेंट बुक में। अब कुषाण, पहलव के बाद कुषाण आए जो यूची एवं तोखरी भी कहलाए। यूची एवं तोखरी भी कहलाए। यूची नामक एक कबीला पांच कुलों में बट गया था। उन्हीं में एक कुल के थे कुषाण। कुषाण वंश के संस्थापक कुजुल कडफिसेस थे। कुषाण वंश के संस्थापक कुजुल कडफिसेस था। इस वंश का सबसे प्रतापी राजा कनिष्क था। उनकी राजधानी पुरुषपुर या पेशावर थी। कुषाणों की द्वितीय राजधानी मथुरा थी। कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी गद्दी पर बैठने के समय अठहत्तर ईस्वी में एक संवत चलाया जो शक संवत कहलाता है, जिसे भारत सरकार द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। बौद्ध धर्म की चौथी बौद्ध संगीत कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन कश्मीर में प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वसुमित्र की अध्यक्षता में हुई। कनिष्क बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था। आरंभिक कुषाण शासकों ने भारी संख्या में स्वर्ण मुद्रा मुद्राएं जारी की, जिनकी शुद्धता गुप्त काल की स्वर्ण मुद्राओं से उत्कृष्ट है। कनिष्क का राजवैद्य आयुर्वेद का विख्यात विद्वान चरक था, जिसने चरक संहिता की रचना की।
महाविभास महाविभास सूत्र के रचनाकार वसुमित्र हैं। इसे ही बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहा जाता है। महाविभास, बौद्ध धर्म का विश्वकोश वसुमित्र द्वारा। कनिष्क के राजकवि अश्वघोष ने बौद्धों का रामायण बुद्ध चरित की रचना की। बुद्ध चरित बौद्धों का रामायण बाई अश्वघोष। वसुमित्र, पार्श्व, नागार्जुन, महाचेत और संघरक्ष भी कनिष्क के दरबार की विभूति थे। वसुमित्र, पार्श्व, नागार्जुन, महाचेत और संघरक्ष। भारत का आइंस्टीन नागार्जुन को कहा जाता है। इनकी पुस्तक माध्यमिक सूत्र है। इस पुस्तक में इस इस पुस्तक में नागार्जुन ने सापेक्षता का सिद्धांत प्रस्तुत किया है। सापेक्षता सापेक्षता का सिद्धांत प्रस्तुत किया है। कनिष्क की मृत्यु 102 ईस्वी में हो गई। कुषाण वंश का अंतिम शासक वासुदेव था। कुषाण राजा वासुदेव कहलाते थे। कुषाण राजा देवपुत्र कहलाते थे। वासुदेव अंतिम शासक था, ये तो नोट में लिखा है। कुषाण राजा देवपुत्र कहलाते थे या उपाधि कुषाणों ने चीनियों से ली थी। गंधार शैली एवं मथुरा शैली का विकास कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। रेशम मार्ग पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कुषाण थे। कुषाण साम्राज्य में मार्गों पर सुरक्षा का प्रबंध था। रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले चीन में हुआ। तो ये तो आप लोगों ने हिंदू यूनानी शक और कुषाण के बारे में देखा। अब क्वेश्चन है, बयालीसवां क्वेश्चन है, जो कला शैली भारतीय और ग्रीक यानी यूनानी शैली का सम्मिश्रण है उसे क्या कहते हैं? तो उसे बेसर कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे ए, उसे गंधार कहते हैं। जो भारतीय ग्रीक या यूनानी शैली का सम्मिश्रण है उसे गंधार कहते हैं। क्या कहते हैं? गंधार। कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? देखो, बेसर उसे कहते हैं जो गंधार शैली और मथुरा शैली का मिश्रण है, लेकिन भारतीय ग्रीक का इसे गंधार कहते हैं। तो कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था जिसका प्रसार उसने मध्य एशिया व सुदूर पूर्व में किया? तो ये महायान का था, अभी हमने बताया। कनिष्क के शासनकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना कौन सी थी? चतुर्थ बौद्ध संगीति इसके शासनकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना थी। पैंतालीसवां क्वेश्चन, प्राचीन भारत का महान वैयाकरण पतंजलि किसका समकालीन था? तो प्राचीन भारत का महान वैयाकरण पतंजलि पुष्यमित्र शुंग का समकालीन था।
सर्वप्रथम भारत में विशुद्ध संस्कृत भाषा में लंबा अभिलेख किस राजा द्वारा जारी किया गया? तो शक राजा रुद्रदमन द्वारा। विशुद्ध जो गिरनार का अभिलेख है उसे शक राजा रुद्रदमन द्वारा विशुद्ध संस्कृत भाषा में लंबा अभिलेख और पहली बार संस्कृत में अभिलेख जारी करने का, पहले तो प्राकृतिक भाषा में आते थे। अगला है, किस राजा के शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया? तो गोंदोफिरनस, गोंदोफिरनस के शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया। किस कुषाण शासक ने सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं जारी की? तो कडफिसस द्वितीय ने, कडफिसस द्वितीय ने, ना तो कडफिसस प्रथम ने, ना कनिष्क ने, ना वशिष्क ने, कडफिसस द्वितीय ने सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं जारी की। किस वंश के शासकों ने क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग किया? तो क्षत्रप, क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग शकों ने किया। क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग शकों ने किया। किसने? शकों ने किया। त्रातार यानी मुक्तिदाता, त्रातार यानी मुक्तिदाता की उपाधि किस वंश के शासकों ने धारण की? तो त्रातार या मुक्तिदाता की उपाधि शक वंश के शासकों ने धारण की। प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में कौन सा सही काल अनुक्रम है? प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में कौन सा सही काल अनुक्रम है? तो यूनानी, शक, कुषाण, ये सही कालाक्रम है। पहले यूनानी आए, फिर शक, फिर कुषाण। भारत में बीच में कुषाणों के पहले पहलव आए, पहलव, लेकिन इनका वर्णन ज़्यादा नहीं मिलता है, मतलब मिलता है इनका ज़्यादा कोई विशिष्ट उपाधि नहीं है। भारत में प्रथम बार सैनिक शासन व्यवहार में लाया गया, तो भारत में प्रथम बार सैनिक शासन व्यवहार में लाया गया किसके द्वारा? तो ग्रीकों के द्वारा, ग्रीकों के द्वारा सैनिक शासन व्यवहार में लाया गया पहली बार। ईसा पूर्व दूसरी सदी के प्रारंभ में उत्तरी अफगानिस्तान में स्थापित भारत, भारत यूनानी राज्य था बैक्टीरिया। कौन था? बैक्टीरिया। ईसा पूर्व दूसरी सदी के प्रारंभ में उत्तरी अफगानिस्तान में स्थापित भारतीय यूनानी राज्य था बैक्टीरिया। अगला है, चार धातुओं जैसे सोना, चांदी, तांबा एवं सीसा में बनने वाले सिक्के को क्या कहा जाता है? सोना, चांदी, तांबा एवं सीसा में बनने वाले सिक्के को कहा जाता है करसापण। क्या कहा जाता है? करसापण।
सर्वप्रथम रोम के साथ किन लोगों का व्यापार प्रारंभ हुआ? तो सर्वप्रथम रोम के साथ व्यापार प्रारंभ हुआ था तमिलों एवं चेरों का। किसका? तमिलों एवं चेरों का। छप्पनवा है, मौर्योत्तरकालीन प्रमुख बंदरगाहों में कौन असत्य है? बारबैरिकम, बेरीगाजा, अरिकामेडु, कोचीन। तो मौर्योत्तरकालीन प्रमुख बंदरगाहों में कौन असत्य, मतलब इनमें से कौन नहीं है? तो बारबैरिकम था, बेरीगाजा भी था भड़ोच वाला, अरिकमेडु भी था, कोचीन नहीं था। ये मौर्योत्तर प्रमुख बंदरगाहों में नहीं था। निम्न से किस स्थान को Periplus of the Erythraean Sea में पोडुके के नाम से संबोधित किया गया? निम्न निम्न में से किस स्थान को Periplus of the Erythraean Sea में पोडुको के नाम से पोडुके के नाम से संबोधित किया गया? तो ये जो था सत्ता Periplus of the Erythraean Sea में पोडको नाम से संबोधित जो किया गया वो था अरिकामेडु। कौन था? अरिकामेडु। मौर्य उत्तर काल में किसने भारत में हिंदू यूनानी राज की स्थापना की? तो मौर्य उत्तर काल में डमेट्रियस ने डमेट्रियस ने हिंदू यूनानी राज की स्थापना की। निम्नलिखित में से किसने अपने जीवन के उत्तरार्ध में अपने पुत्र के हाथों में राजसत्ता सौंपकर बौद्ध भिक्षु हो गया? तो जो मिनांडर था, मिनांडर वो पुस्तक आती है, मिनांडर और नागार्जुन वाली मिलिंद पन्हो पुस्तक जो थी, जिसने नागसेन से दीक्षा ली थी, तो यही जो था अपने जीवन के उत्तरार्ध में अपने पुत्र के हाथों में राजसत्ता सौंपकर बौद्ध भिक्षु बन गया। कुषाणों का संबंध था, तो कुषाणों का संबंध चीन के यूची जनजाति से था, चीन के यूची जनजाति से, है ना, चीन के यूची जनजाति से। दो जातियां थी, यूची एवं तोखरी। पहलो बाद में कुषाण आए जो यूची एवं दोगड़ी भी कहलाए, तो यूची एवं ये यूची जनजाति के थे। अगला है, निम्नलिखित में से कौन कनिष्क के बौद्ध होने के लिए उत्तरदायी था? तो वसुमित्र जो थे, अश्वघोष सॉरी अश्वघोष जो थे वो बौद्ध होने के उत्तरदायी थे कनिष्क के। अब बासठवां क्वेश्चन सूची में दिया है, तो इंडो ग्रीक यानी हिंद यवन, शक, सीथियन, पार्थव, पहलव। तो इसके सही मिलान होगा इंडो ग्रीक जो थे वो हिंद अवन है, शक जो है वो सीथियन थे और पार्थव जो थे वो पहलव थे। तिरसठवें में भी दिया गया है सूची। राज्य और राजधानी, तो शुंग की राजधानी जो थी, शुंग की राजधानी विदिशा थी, चेद की राजधानी राजधानी कलिंग थी, सातवाहन की राजधानी प्रतिष्ठान या पैठन थी और कुषाणों की राजधानी पुरुषपुर या पेशावर थी। शुंग की विदिशा, चेद की कलिंग, सातवाहन की प्रतिष्ठान या पैठन, कुषाण की पुरुषपुर या पेशावर।
चौसठवां है, रोमन साम्राज्य के अनुसरण पर किस वंश के शासकों ने कैंसर की उपाधि ग्रहण की? रोमन साम्राज्य के अनुसरण पर किस वंश के शासकों ने कैसर यानी सीजर, सॉरी कैंसर नहीं कैसर जिसे कहा जाता है, सीजर भी कहा जाता है, की उपाधि धारण की? तो रोमन साम्राज्य के अनुसरण पर कुषाण वंश के शासकों ने कैसर या सीजर की उपाधि धारण की। किसका निर्माण शुंग काल में हुआ? तो भरहूत का स्तूप का निर्माण हुआ या सांची स्तूप की वेदिका रेलिंग और तोरणोद्धार हुआ या भाजा स्तूप हुआ या उपयुक्त सभी? तो इन सभी का निर्माण शुंग काल में हुआ। भरहूत का स्तूप भी बना, सांची स्तूप की वेदिका यानी रेलिंग भी हुई और उसका तोरण उद्धार भी हुआ, भाजा स्तूप भी बना, ये सभी जो है शुंग काल में हुआ। अगला है क्वेश्चन, सातवाहन नरेश हाल के समकालीन गुणाढ्य ने किस प्राकृत ग्रंथ की रचना की? सातवाहन नरेश के हाल के समकालीन गुणाढ्य ने, एक विद्वान गुणाढ्य थे, उन्होंने प्राकृतिक भाषा में रचना की, तो कौन सी रचना लिखी? तो उन्होंने बृहत कथा लिखी, गुणाढ्य ने बृहत कथा लिखी। सड़सठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सातवाहन शासकों, शासक बौद्धों पर अत्याचार करते थे। दूसरा, पुष्यमित्र शुंग बौद्धों को संरक्षण देते थे। तीसरा, बोध गया में शशांक ने बोधि वृक्ष को काट दिया था। तो इनमें से कथन कौन कौन सही है? तो इनमें जो कथन सही है केवल तीसरा सही है। सड़सठ में केवल तीसरा सही है कि बोध गया में शशांक ने बोधि वृक्ष को काट दिया था। बाकी सातवाहन शासक बौद्धों पर अत्याचार करते, ये भी गलत है, और पुष्यमित्र शुंग बौद्धों को संरक्षण देते थे, ये भी गलत है। अड़सठवां क्वेश्चन है, किस अभिलेख में चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों का उल्लेख किया गया है? तो महाक्षत्रप रुद्रदमन का जो जूनागढ़ अभिलेख है, महाक्षत्रप रुद्रदमन शुंग वंश का जूनागढ़ अभिलेख है, उसमें जो है चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों का उल्लेख किया गया है। उनहत्तरवां क्वेश्चन, प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए? तो कुषाण, कुषाण ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए। सत्तर, कलिंग नरेश खारवेल किस वंश से संबंधित था? तो कलिंग नरेश खारवेल जो है वो चेदि वंश से संबंधित था। इकहत्तरवां क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में देश की अर्थव्यवस्था में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली श्रेणी संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है?
तो इकहत्तरवां क्वेश्चन में सी मतलब दूसरा, तीन क्वेश्चन दिए गए इसमें बताना है कौन सा सही है श्रेणी के संगठन के संदर्भ में। देखिए, प्रत्येक श्रेणी राज्य की एक केंद्रीय प्राधिकरण के साथ पंजीकृत होती थी और प्रशासनिक स्तर पर राजा उनका प्रमुख होता था। दूसरा, श्रेणी से ही वेतन, काम करने के नियमों, मानकों और कीमतों को सुनिश्चित करती थी। तीसरा, श्रेणी का अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार होता था। तो इसमें दूसरा और तीसरा सही है। श्रेणी ही वेतन, काम करने के नियमों, मानकों और कीमतों को सुनिश्चित करती थी। और तीसरा, श्रेणी का अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार होता था। ये दो सही। तो इस तरीके से ये हमने मौर्य उत्तर और गुप्त पूर्व काल एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व से तीन सौ उन्नीस पढ़ लिया है। बार बार इस वीडियो को देखें। Thanks for watching.